आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इस साल की भी बात करेंगे और साथ के साथ shiba inu के बारे में भी बात करेंगे, दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ये साल इतना इंपॉर्टेंट क्यों था? क्योंकि इस साल आपने देखा बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज ने कमाल किया, यहाँ तक कि shiba inu ने भी कमाल किया। हाँ, shiba inu ने बहुत ज़्यादा कमाल किया है 2021 के अंदर, और 2021 के अंदर जो टोकन ऑफ the year रहा है वो shiba inu रहा है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन आज यहाँ पे हम 2021 की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज ने अपने हाई बनाए, बहुत अच्छा बेनिफिट दिया सभी क्रिप्टो करेंसीज ने। आप सोलाना का नंबर देखेंगे तो बहुत बढ़िया रिटर्न 2021 के अंदर दिया है। इसके अलावा मैटिक का नंबर बहुत अच्छा है, सैंडबॉक्स, बहुत सारे कॉइन्स हैं, गाला का भी बहुत नम-, बढ़िया नंबर है। तो यहाँ पे सभी कॉइन्स ने बहुत बढ़िया रिटर्न दिए, शानदार रिटर्न्स दिए 2021 के अंदर। अब यहाँ पे सबका क्वेश्चन होगा कि 2022 के अंदर क्या कुछ होने वाला है और क्या कुछ रहेगा फोकस, अ, 2022 में किन कॉइन्स में मिलेगा प्रॉफिट, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। आपको नेक्स्ट वीडियो मिलने वाला है, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे shiba inu coin के बारे में। आज साल का आखिरी दिन है, लास्ट डे है और आखिरी दिन पे हम आ चुके हैं। कल से जो है नया साल स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे आज जो मार्केट थर्टी फर्स्ट को जो मार्केट देखने को मिल रहा है वो मार्केट यहाँ पे अभी फिलहाल बुलिश देखने को मिल रहा है और हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तब मार्केट और भी ज़्यादा बुलिश हो जाए। तो shiba inu के प्राइस की बात कर लेते हैं। आज शिबा के प्राइस क्या चल रहे हैं? आज शिबा के प्राइस चल रहे हैं 34 की सीरीज इन डॉलर और 25 की सीरीज है इंडियन रुपीज में। ये कुछ प्राइस एक्शन shiba inu के चल रहे हैं आज। और क्या कुछ रहेगा shiba inu का फ्यूचर 2022 में, आप सबको सारी चीजें पता है shiba inu के बारे में, फिर भी हम यहाँ पे कुछ और अपडेट्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली अपडेट तो यही आ रही है कि थर्टी फर्स्ट है, new year celebration shiba army भी कर रही है और कहीं ना कहीं डेवलपर्स जो हैं shiba inu के, वो उन्होंने यहाँ पे कुछ ना कुछ न्यू ईयर के लिए सरप्राइज प्लान जरूर किया है। मतलब एक बड़ा सरप्राइज आपको नए साल शुरू होते ही देखने को मिल सकता है। अब ये सरप्राइज क्या होगा किसी को नहीं पता है। बर्निंग के बर्निंग हो सकती है या फिर आपको शिबेरियम की अनाउंसमेंट देखने को मिल सकती है, शिबेरियम ही लॉन्च हो सकता है। तो कहीं ना कहीं नए साल की पूरी तैयारी डेवलपर्स ने यहाँ पे की है। तो ये तो बात हो गई एक बड़े सरप्राइज की, एक नए सरप्राइज की जो 2022 की स्टार्टिंग में ही हमको देखने को मिल सकता है। हो सकता है आज रात को ही आपको देखने को मिल जाए और हो सकता है कल फर्स्ट है तो कल आपको देखने को मिल जाए। इसके अलावा नए प्लेटफॉर्म बिल्ड किए जाएंगे, नए प्लेटफॉर्म के जरिए shiba inu की बर्निंग होगी। यहाँ पे सातोशी कुसामा ने क्लियरली कहा है, यहाँ पे उनके जो आप ट्वीट देखेंगे तो बर्निंग पे पूरा फोकस है 2022 के अंदर। बर्न जो मैकेनिज्म है वो काफी अच्छा काम करेगा। अब वो किस तरह से काम करेगा, किस तरह से प्लेटफॉर्म को बिल्ड किया जाएगा जिससे shiba inu की बर्निंग होगी।
तो अगर बर्निंग होगी, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन सबके यही हैं कि shiba inu की जो सप्लाई है वो बेहद ज़्यादा है। आपके भी क्वेश्चंस रहते हैं कि सप्लाई बेहद ज़्यादा है, सप्लाई कम होनी चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पे सातोशी कुसामा डेवलपर जितने भी हैं सबका फोकस है shiba inu की सप्लाई पे कि उसको कम किया जाए 2022 के अंदर, और हमको जो है बर्निंग देखने को 2022 में देखने को मिल सकती है। तो इसके अलावा आपको पता है शिबेरियम है, shiba swap 2.0 है, इसके अलावा शिबा नेट भी लेके आने वाले हैं जो कि वेब थ्री वर्जन के अंदर, वेब थ्री का जो सिनेरियो है वो अभी मार्केट के अंदर आया है और वेब थ्री के अंदर बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो मैं आपको यही कहूंगा अगर shiba inu coin है तो आप होल्ड करें, ठीक है। बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे हैं shiba inu की सिचुएशन देख के कि shiba inu अब यहाँ पे इंक्रीज नहीं होगा, बढ़ेगा नहीं, 2022 में कुछ नहीं होने वाला है। तो अगर आप इतनी सारी चीज़ें रोड मैप के अंदर देख रहे हो किसी भी कॉइन की, चलो किसी भी कॉइन की आप shiba inu की देख रहे हो, इतनी सारी चीज़ें रोड मैप के अंदर हैं और वो आने वाली हैं, तो आपको इन सब चीज़ों का वेट करना चाहिए। इसके अलावा अनएक्सपेक्टेड चीज़ें तो हम अभी गिन ही नहीं रहे हैं, मतलब जिनके बारे में पता ही नहीं है। और साथ के साथ लिस्टिंग्स, कल से आपको लिस्टिंग्स भी देखने को मिल सकती हैं बिट स्टैम्प की, इंडो एक्सचेंज की, इसके अलावा रॉबिनहुड की। और रॉबिनहुड का बड़ा क्वेश्चन मार्क है कहीं ना कहीं कि रॉबिनहुड नए साल पे भी लिस्ट करेगा shiba inu को या नहीं करेगा। आज आप कमेंट करके बताना कि नए साल पे रॉबिनहुड लिस्ट करेगा या नहीं करेगा, और अगर नहीं करता है लिस्ट तो कहीं ना कहीं शिबा आर्मी फिर साइड कर देगी रॉबिनहुड को, कोई ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि इतना टाइम हो गया। अब भी अगर नए साल पे सरप्राइज दे दिया तो कहीं ना कहीं रॉबिनहुड को फिर भी यहाँ पे जो है। इसके अलावा shiba inu के बहुत सारे माइलस्टोन हैं जो 2021 में अचीव किए हैं, और एक लेटेस्ट जो अभी रिसेंटली माइलस्टोन बनाया हुआ है वो होल्डर्स का बनाया है। ग्यारह लाख पाँच हजार से ऊपर होल्डर हो चुके हैं, दो दिन के अंदर पाँच हजार से ऊपर होल्डर हो चुके हैं, ग्यारह लाख हो चुके थे। और एक बहुत बड़ा नंबर shiba inu के जो होल्डर हैं वो 11 लाख हो चुके हैं और बहुत अच्छी बात है। अब ये होल्डर हम 2022 में एक्सपेक्ट कर रहे हैं 20 लाख या 30 लाख या 40 लाख भी हो सकते हैं। अगर shiba inu ने एक बहुत बड़ी रैली दिखा दी तो 40 या 50 लाख भी होल्डर हो सकते हैं, क्योंकि सेफ मून के अगर आप होल्डर देखेंगे तो सेफ मून के 30 लाख होल्डर होने वाले हैं। और shiba inu इतनी काबिलियत रखता है कि गेम चेंज कर सकता है 2022 में, पूरा गेम चेंज कर सकता है और सबसे ज्यादा होल्डर वाली cryptocurrency shiba inu 2022 में बन सकती है। ये माइलस्टोन भी 2022 में shiba inu अपने नाम कर सकता है। आपको क्या लगता है ये माइलस्टोन अपने नाम करेगा या नहीं करेगा, कमेंट करके जरूर बताना। ये चीजें तो हमने बात कर ली नए साल की, shiba inu के रोड मैप की और यहाँ पे बर्निंग की, सब चीजें हमने बात कर ली, लिस्टिंग्स की। इसके अलावा और भी चीजें हैं यहाँ पे जो आने वाली हैं। एक सबसे बड़ा सिनेरियो जो है shiba inu की पेमेंट्स का चल रहा है। shiba inu की पेमेंट्स कैसे एक्सेप्ट होंगी, बहुत बड़े लेवल पे एक्सेप्ट हुई हैं 2021 के अंदर। और सबसे बड़ा एक्सपेक्टेशन इस साल के शुरुआत में अमेज़न से है। जी हाँ, अमेज़न अगर पेमेंट के लिए एक्सेप्ट करता है shiba inu को, बहुत बड़ी चीज होगी और बहुत बड़ी अनाउंसमेंट होगी, ये भी हमको देखने को मिल सकता है। और shiba inu की पेमेंट और भी वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट हो सकती है इस साल 2022 में बहुत बड़े लेवल पे shiba inu की पेमेंट्स एक्सेप्ट हो सकती हैं। ये एक बहुत अच्छा सिनेरियो, अगर पेमेंट्स एक्सेप्ट होती हैं, साथ के साथ ट्रांजैक्शंस पे बर्निंग होती हैं, और नाउ पेमेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है 2021 के अंदर shiba inu की पेमेंट्स के लिए। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी चीज़ है पेमेंट वाली भी। इसके अलावा आप सारी चीज़ें पता है आपको क्या कुछ चल रहा है, लेकिन प्राइस में एक्शन हमको देखने को मिल सकता है क्वार्टर वन के टाइम में 2022 के अंदर। तो यही कुछ सिनेरियो अभी shiba inu का निकल के आ रहा है 2022 का। ये सब जनवरी फरवरी की हम बात कर रहे हैं, उसके बाद का जैसे जैसे टाइम बीतेगा वैसे वैसे रोड मैप जो है यहाँ पे जो अपडेट होगा। अब बहुत सारे लोग यही सोच रहे हैं कि shiba inu का 2022 के लिए करना क्या है, होल्ड करना है या सेल करना है। बहुत सारे लोग यहाँ पे सेल कर भी रहे हैं और आगे भी करेंगे शायद, लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पे डिसीजन सारे सब आपके ही हैं, आपको क्या करना है। लेकिन यहाँ पे जो रिकमेंडेशंस हैं, जो चीज़ें हैं shiba inu को लेके, आप स्ट्रांगली होल्ड करके रखें पूरा 2022 के लिए। आप खुद यहाँ पे अगर अपना पिक्चर सोच सकते हैं कि आपके पोर्टफोलियो में shiba inu नहीं है 2022 के लिए, क्या आप ऐसा सोच सकते हो कि बिना shiba inu के आप जो है और कॉइन्स पे फोकस कर सकते हो? अगर आपको ऐसा लगता है तो आप shiba inu मत लीजिए, मत होल्ड कीजिए। अगर आपको नहीं लगता कि भैया shiba inu कुछ भी कर सकता है, कुछ भी हो सकता है shiba inu के साथ 2022 में, तो बिल्कुल यहाँ पे होल्ड करें पूरे ईयर के लिए। इसके इस पूरे ईयर के अंदर आपको डिप भी देखने को मिलेंगे, हाई भी देखने को मिलेंगे। तो हर सीजन में, हर मौसम में जो cryptocurrency का जो मौसम होता है, हर मौसम जिसमें डिप भी देखने को मिलते हैं, हाई भी देखने को मिलते हैं, तो इसमें आपको सिर्फ होल्ड करना है। तो ये कोई एडवाइस नहीं है, shiba inu को ऐड करने का डिसीजन आपका है, आप खुद से रिसर्च करें तभी डिसीजन लें। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है आप shiba inu के साथ। आगे जो भी अपडेट रहेगी shiba inu को लेके आप तक पहुंचती रहेगी। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और यहाँ पे बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और किसी भी क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद से अपनी रिसर्च कर लें, वो बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।